हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Dev Pharmacy के यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे Community Pharmacy के syllabus के बारे में। मतलब जो डी फार्म सेकेंडर में स्टूडेंट आ चुके हैं, जिन्होंने डी फार्म फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम दे लिए हैं, तो दोस्तों उनका बैच Dev Pharmacy पर स्टार्ट हो गया है। तो चैप्टर वाइज आपको हम syllabus बताएंगे और जो भी आपको डी फार्म सेकेंडर के अंदर सब्जेक्ट पढ़ने हैं तो उनके बारे में बात करेंगे। तो अगर वीडियो अच्छी लगे वीडियो लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करना और अपने कॉलेज ग्रुप में वीडियो को शेयर करना। और दोस्तों जो बैच 24 और 25 मतलब 25 में एग्ज़ाम होंगे डी फार्म सेकेंडर के, तो उन लोगों के लिए न्यू syllabus स्टार्ट कर दिया है। तो आपका जो न्यू syllabus है इसका पहले इंट्रोडक्शन देंगे, पहले Community Pharmacy के बारे में बताएंगे कि आपको क्या-क्या पढ़ना है, किस प्रकार से मेरा प्लान है आपको पढ़ाने का। तो देखिए दोस्तों, सब्जेक्ट आपका है Community Pharmacy और उसके बाद Community Pharmacy के अंदर आपके टोटल चैप्टर हैं 9 चैप्टर। मतलब जिस प्रकार से आपने डी फार्म फर्स्ट ईयर में सोशल फार्मेसी पढ़ा है, उसी प्रकार से आपका डी फार्म सेकेंड ईयर के अंदर बिल्कुल सेम सब्जेक्ट है Community Pharmacy. मतलब जो हमारे लोकल एरियाज़ में जो फार्मेसी चलाई जाती हैं, मतलब जो लोकल मतलब मेडिकल स्टोर होते हैं, उन्हीं को कहा जाता है Community Pharmacy. तो उसी के बारे में दोस्तों आपको पढ़ना है इस वाले सब्जेक्ट में। तो आपके टोटल चैप्टर इसमें कितने हैं, 9 चैप्टर टोटल हैं और बहुत ही इजी सब्जेक्ट है। मतलब Community Pharmacy इजी सब्जेक्ट है, इसीलिए दोस्तों हमने इजी सब्जेक्ट से स्टार्ट किया है, क्योंकि दोस्तों अगर हम हार्ड सब्जेक्ट से स्टार्ट कर देंगे तो आप लोग थोड़ा दिक्कत में पढ़ने वाले हैं। तो इसीलिए इजी सब्जेक्ट से स्टार्ट करेंगे, आपको पढ़ने में भी मज़ा आएगा। और दोस्तों Dev Pharmacy पर आपको theory according to the syllabus, जो भी आपका पीसीआई मतलब फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया के द्वारा syllabus प्रोवाइड किया गया है, उसके अकॉर्डिंग दोस्तों आपको syllabus पढ़ाया जाएगा Dev Pharmacy पर। और उसके बाद लाइव रिवीजन, मतलब Community Pharmacy या अदर सब्जेक्ट हो गए, उनकी अगर अपलोडेड क्लास हमने अपलोड कर दी है तो दोस्तों उसके बाद क्या होगा, अपलोड करने के बाद दोस्तों उनका लाइव क्लास में रिवीजन कराया जाएगा। आपका टाइम मतलब प्रॉपर बता दिया जाएगा कि इतने टाइम से आपकी रिवीजन क्लासेस होगी Community Pharmacy की। तो दोस्तों उसका लाइव रिवीजन कराएंगे। मतलब लाइव रिवीजन से ये हो जाता है कि जो बातें हम डायरेक्टली आपको समझाएंगे आपके दिमाग में वे बातें पहुंच जाएंगी, मतलब लाइव रिवीजन आपका कराएंगे। और उसके बाद दोस्तों चैप्टर वाइज मल्टीपल चॉइस, दोस्तों मतलब हमने Community Pharmacy का पहला चैप्टर कंप्लीट कर लिया, फिर चैप्टर कंप्लीट करने के बाद दोस्तों फिर हम आपको मल्टीपल चॉइस की शॉर्ट वीडियो भी प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि आपका नेक्स्ट एग्जिट एग्जाम भी होने वाला है और उसके बाद आपके फाइनल एग्जाम में multiple choice fill in the blank से पूछे जाते हैं, जिससे आपको बाद में बहुत दिक्कत होती है। तो स्टार्टिंग से ही अगर हम आपको साथ साथ प्रोवाइड करते चलेंगे तो इससे जो है आपको बाद में कोई दिक्कत नहीं होने वाली है।
और उसके बाद टाइपिंग पीडीएफ, मतलब जो भी आपका मतलब dpharm2ndyear का जितना भी आपको syllabus प्रोवाइड किया जाएगा तो भाई आपको Dev Pharmacy के अंदर जो है टाइपिंग पीडीएफ प्रोवाइड की जाएंगे, क्योंकि हैंड रिटन में कभी-कभी ऐसा होता है क्वालिटी नहीं आती वीडियो की, और उसके बाद कहीं-कहीं पर मिस्टेक भी हो जाती है, मतलब कुछ वर्ड सबको समझ में नहीं आते हैं, तो इसीलिए टाइपिंग वाले जो वर्ड होंगे वह सभी स्टूडेंट्स को समझ में आएंगे। और उसके बाद दोस्तों 1 ईयर चार्ज, मतलब अभी से 10 जुलाई से आपका स्टार्ट हो रहा है बैच, और जब तक आपका फाइनल एग्ज़ाम कंप्लीट नहीं हो जाएगा तब तक आपका है 599, मतलब एक साल में आपको केवल Dev Pharmacy को 599 रुपये देने हैं। और उसके बाद दोस्तों आपका जो भी मतलब आपको प्रॉब्लम होगी बस सब सॉल्व की जाएगी, सभी टॉपिक पर आपको मतलब हेल्प की जाएगी। तो एक साल का आपका 599 रुपीज़। दोस्तों प्रीवियस में जो हमने वीडियोस पढ़ाए उनसे हमको अभी कुछ भी नहीं मतलब है, क्योंकि दोस्तों आपका न्यू बैच स्टार्ट कर रहे हैं और आपके लिए फुल फैसिलिटी प्रोवाइड करेंगे, तो थोड़ा चार्ज भी बढ़ा दिया है। और उसके बाद प्रॉपर टेस्ट, मतलब आपके टेस्ट भी प्रॉपर कराए जाएंगे, क्योंकि दोस्तों आपका Dev Pharmacy का ऐप आ जाएगा तो वहाँ पर टोटल आपको टेस्ट प्रोवाइड किए जाएंगे, ऑनलाइन टेस्ट कराए जाएंगे। और उसके बाद दोस्तों जिनको स्टार्टिंग से ही हमसे जुड़ना है तो दोस्तों इस नंबर से आप कांटेक्ट कर सकते हैं, डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं, और उसके बाद आपको टोटल मतलब notes के वाले ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा, मतलब व्हाट्सअप ग्रुप में आपको ऐड कर दिया जाएगा। जब आप 599 पे कर देंगे उसके बाद दोस्तों आपको अच्छा कंटेंट प्रोवाइड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये तो रही आपकी मतलब community pharmacy सब्जेक्ट के बारे में बातें जो भी थीं। और उसके बाद दोस्तों अब इसके syllabus के बारे में बात करते हैं कि community pharmacy का क्या syllabus है, आपको क्या पढ़ना है। तो देखिए दोस्तों community pharmacy syllabus, जिसमें आपका मतलब चैप्टर दिया गया है, चैप्टर नंबर फर्स्ट है, टॉपिक उसका है आपका community pharmacy प्रैक्टिस, मतलब community pharmacy प्रैक्टिस क्या होता है, उसमें क्या क्या पढ़ना है, डेफिनेशन पढ़ना है, हिस्ट्री पढ़ना है, डेवलपमेंट ऑफ community pharmacy, मतलब community pharmacy कैसे डेवलप हुई, मतलब जो मेडिकल स्टोर अपने ओपन हो रहे हैं लोकल एरियाज़ में, तो ये किस प्रकार से डेवलप होना स्टार्ट हुए, किस प्रकार से ये ओपन किए गए, तो पहले चैप्टर में आपको ये पढ़ना है। और इंटरनेशनल एंड इंडियन सिनेरियो पढ़ना है कि इंडिया के अंदर community pharmacy किस प्रकार की होती हैं और इंटरनेशनल लेवल पर community pharmacy किस प्रकार से होती है, मतलब मेडिकल स्टोर के बारे में डायरेक्टली पढ़ना है कि मेडिकल स्टोर किस टाइप के होते हैं। टोटल इसमें पीसीआई के अकॉर्डिंग आपको 2 आवर की क्लासेस लेनी है, तो दोस्तों हम आपको प्रोवाइड करेंगे। फिर दूसरा चैप्टर में आपको पढ़ना है professional responsibility of community pharmacist, मतलब जो कम्युनिटी फार्मासिस्ट होता है, मतलब मेडिकल स्टोर के अंदर जो फार्मासिस्ट वर्क कर रहा होता है, तो दोस्तों उसकी क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं। और उसके बाद एक टॉपिक इसमें और पढ़ना है, introduction to the concept of good pharmacy practice. Good pharmacy practice क्या होता है और एसओपी क्या होता है। जब आप syllabus को पढ़ेंगे तो आपको सब टॉपिक समझ में आ जाएंगे कि एसओपी क्या होता है, गुड फार्मेसी प्रैक्टिस क्या होगा। और उसके बाद दोस्तों, और आपने पहले से भी पढ़ा है कि फार्मासिस्ट की क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती हैं। फिर दोस्तों तीसरा चैप्टर आप पढ़ेंगे प्रिस्क्रिप्शन। मतलब प्रिस्क्रिप्शन तो आपने नाम सुना ही होगा, जिस पर डॉक्टर लोग जो होते हैं वह दवाई लिखते हैं, मतलब मेडिसिन प्रोवाइड करते हैं। जैसे आप मेडिसिन डॉक्टर के पास लेने गए तो डॉक्टर ने क्या किया, एक मतलब एक पर्चा होता है तो उस पर मेडिसिन लिख देता है, जो भी आपको प्रोवाइड करना होता है बस सब उस पर इंफॉर्मेशन लिख देता है। तो दोस्तों पूरा चैप्टर आपका Community Pharmacy के अंदर बना दिया गया है, प्रिस्क्रिप्शन एंड प्रिस्क्रिप्शन हैंडलिंग। मतलब अगर आप फार्मासिस्ट हैं, अपना मेडिकल स्टोर है, अगर कोई प्रिस्क्रिप्शन लेके आता है तो प्रिस्क्रिप्शन को आप किस प्रकार से हैंडल करेंगे और उसके बाद किस प्रकार से उस पेशेंट को मैनेज करेंगे। फिर बात करेंगे कम्युनिकेशन स्किल। फोर्थ चैप्टर आपको पढ़ना है कम्युनिकेशन स्किल, मतलब आपके बोलने का तरीका और लोगों को समझाने का तरीका, इस चैप्टर में आप बात करेंगे। तो चैप्टर फोर में आप लोग स्टडी करेंगे दोस्तों definition, type of communication skill, मतलब कम्युनिकेशन स्किल के क्या-क्या टाइप्स होते हैं। और उसके बाद दोस्तों रिटन कम्युनिकेशन स्किल क्या होती हैं, बॉडी लैंग्वेज क्या होती हैं, और किसी पेशेंट का अगर इंटरव्यू लेना है तो उसकी क्या-क्या टेक्निक्स होंगी, तो इन टेक्निक्स के बारे में बात करेंगे चैप्टर नंबर फोर में। और उसके बाद दोस्तों चैप्टर नंबर फाइव में आप क्या पढ़ेंगे, तो दोस्तों चैप्टर नंबर फाइव में आप पढ़ेंगे पेशेंट काउंसलिंग। तो दोस्तों पेशेंट काउंसलिंग क्या होता है, अगर कोई भी मतलब पेशेंट है आपकी फार्मेसी पर दवाई लेने आया, मतलब मेडिसिन लेने आया, तो दोस्तों आप उस पेशेंट को किस प्रकार से डील करेंगे। मतलब आपने उसको मेडिसिन तो दे दी, लेकिन उसके बाद दोस्तों आप उसको कैसे समझाएंगे, कौन सी मेडिसिन कितने टाइम खानी है, खाना किस प्रकार का खाना है, गर्म पानी पीना है या ठंडा पानी पीना है, तो उसकी काउंसलिंग करना, यही आपका है पेशेंट काउंसलिंग। तो इसमें आप stage of patient counselling, barrier to effective counselling, मतलब किस प्रकार से कौन-कौन से बैरियर आ जाते हैं जिससे जो है पेशेंट की काउंसलिंग नहीं हो पाती है। और उसके बाद patient counselling point for chronic disease और डिसऑर्डर के बारे में बात करेंगे, पेशेंट पैकेज इंसर्ट के बारे में बात करेंगे, और उसके बाद पेशेंट इंफॉर्मेशन लीफलेट्स के बारे में बात करेंगे चैप्टर नंबर फाइव के अंदर। फिर दोस्तों मेडिकेशन एडहेरेंस और उसके बाद मेडिकेशन नॉन एडहेरेंस के बारे में बात करेंगे चैप्टर नंबर सिक्स के अंदर। मतलब चैप्टर नंबर फाइव तक तो आपको बता दिया, तो चैप्टर नंबर सिक्स है आपका मेडिकेशन एडहेरेंस। तो दोस्तों मेडिकेशन एडहेरेंस क्या होता है, किसी भी डॉक्टर ने आपको कोई सलाह दी कि आपको ये वाली बीमारी है तो आपको इस प्रकार से इतने टाइम दवाई खानी है, लेकिन आपने उस डॉक्टर की कितनी बात को फॉलो किया और कितनी बातों को फॉलो नहीं किया, यही इसको पढ़ना है मेडिकेशन अधरेंस के अंदर। जब आपको पढ़ाएंगे दोस्तों Dev Pharmacy के द्वारा आपको बहुत ही इजी लैंग्वेज में notes प्रोवाइड किए जाएंगे। और उसके बाद दोस्तों जितने भी आपके डाउट होंगे लाइव सेशन में पूरा हम सॉल्व कराएंगे। आपकी जो भी प्रॉब्लम होगी आपको हम dpharm 2nd year, अगर मेरे साथ आप स्टार्टिंग से ही पढ़ते रहेंगे तो dpharm 2nd year मेरी जिम्मेदारी, हम आपको पास कराएंगे। और उसके बाद chapter number 7 health screening service in community pharmacy, मतलब Community Pharmacy के अंदर हेल्थ स्क्रीनिंग सर्विस किस प्रकार से की जाती है, मतलब जो हमारी बॉडी के हेल्थ स्क्रीनिंग की जाती है, तो इसी के बारे में अपने लोग बात करेंगे चैप्टर नंबर 7 के अंदर। फिर बात करते हैं चैप्टर नंबर 8 के बारे में। तो चैप्टर नंबर 8 में क्या पढ़ेंगे, तो दोस्तों इसमें पढ़ेंगे ओवर द काउंटर मेडिकेशन, मतलब ओटीसी मेडिकेशन, मतलब वह मेडिसिन जिनको लेने के लिए किसी भी प्रकार का कोई प्रिस्क्रिप्शन की ज़रूरत नहीं होती है, ना डॉक्टर के पर्चे की ज़रूरत होती है, तो उन मेडिसिन के बारे में पढ़ेंगे। देखिए दोस्तों, अपने लोगों को थोड़ा सा बुखार होता है तो अपने लोग मेडिकल पे जाते हैं तो क्या बोलते हैं, हमको मतलब पैरासीटामोल दे दो, तो इसके लिए कोई पर्चे की ज़रूरत थोड़ी ना है, डायरेक्ट दवाई ले लेते हैं ना, मतलब मेडिसिन ले लेते हैं जाके। तो यही आपका है ओटीसी मेडिकेशन। फिर लास्ट में आप पढ़ेंगे Community Pharmacy management, मतलब आपको अपना मेडिकल स्टोर खोलना है तो उसके लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता होगी, तो उसको पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 9 के अंदर। तो दोस्तों यही आपका Community Pharmacy का syllabus है, बहुत ईजी syllabus है, ईजिली तरीके से हम आपको पढ़ाएंगे और दोस्तों आपको अच्छे से समझाएंगे। तो अगर ये कोशिश मेरी अच्छी लगी हो और मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए और अपने कॉलेज ग्रुप में वीडियो को शेयर कर दीजिए। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों मेरा नंबर लिखा हुआ है, आप हमसे कांटेक्ट भी कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।